अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel. आज हम शेयर करेंगे एक Milk Bread का रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और इसका टेस्ट जो है वो बाज़ार से भी बहुत बढ़िया होती है। और इसे आज हम ओवन में नहीं बनाएंगे, चूल्हे में बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। एक मिक्सिंग बोल में पहले हम 150 ml वार्म MILK ले लिया। MILK वार्म होना चाहिए, ठंडा नहीं होना चाहिए। और इसमें फिर तीन टेबलस्पून चीनी डाल देंगे। चीनी आप आपकी टेस्ट के हिसाब से डालें, ज़्यादा या कम कर सकते हो। फिर इसमें हम one and half teaspoon yeast डाल देंगे। ये इंस्टेंट एक्टिविस्ट है। और फिर इन सबको एक बार मिला लेंगे अच्छी तरह से। और फिर इसे कवर करके हम आठ से दस मिनट रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। दस मिनट के बाद देखिए हमारा यीस्ट जो है फूल गए अच्छी तरह से, मतलब ये एक्टिव हो गए। और इसमें अब हम डालेंगे दो कप मैदा, यानी 250 ग्राम है। इसके साथ यहाँ पर हमने डाल दिया हाफ टी स्पून नमक और two tablespoon powder milk. Powder milk से इसका टेस्ट ज़्यादा अच्छी होती है और Soft भी बनती है, तो ट्राई कीजिए इसे डालने का। फिर इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमने यहाँ पर थोड़ा और वार्म MILK ले लिया और इसमें से थोड़ा सा डाल देंगे क्योंकि हमें Soft डो बनाना है। टोटल हमने यहाँ पर दो सौ एम एल के आसपास दूध ले लिया। डो आपकी जितना Soft बनेगा आपकी ब्रेड भी उतना ही Soft बनेगी। ये बहुत ज़्यादा Soft है इसलिए हाथों में भी आसानी से चिपक जाती है। इसे हम एक बड़ा सा प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे अच्छी तरह से नीट कर लेंगे। हम इसमें सूखा मैदा और नहीं डालेंगे। पाँच से सात मिनट आप लगातार नीट करने के बाद देखोगी आपकी जो डो वो थोड़ा थोड़ा नॉर्मल होने लगी है, यानी ये कम चिपचिपा बन जाएगी और आपके हाथों में भी नहीं चिपकेगी। और फिर इसमें हम एक टेबलस्पून BUTTER ऐड कर लेंगे। आप चाहो तो तेल भी ऐड कर सकते हो। BUTTER से जो है इसका टेस्ट काफ़ी बढ़िया लगती है। तो फिर BUTTER को इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और BUTTER की फ़ैट की वजह से आपकी डो बिल्कुल चिपचिपा नहीं रहेगी और Soft शाइनी डो बनकर रेडी हो जाएगी।
इसे इस तरह से दो से तीन मिनट और अच्छी तरह से मसल लेना है और देखिए डो कितना Soft, शाइनी और स्पॉन्जी लग रही है। इतना ही Soft बनाना चाहिए soft milk bread के लिए। अभी हम इस डो को रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बोल को कवर कर देंगे और इसे एक घंटे के लिए छोड़ देंगे। और एक घंटे के बाद देखिए, वाह, ये तो बिल्कुल फूल गए और फूल के इसका साइज़ जो था उसका ट्रिपल हो गए। फिर हम इसकी अंदर जो हवा था ना उसको निकाल लेंगे और इसे अभी एक चकले में ट्रांसफ़र कर लेंगे और चकले में तीन से चार ड्रॉप तेल ग्रीस कर लेंगे ताकि ये चकले के साथ चिपके ना। और फिर इसको दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से मसल लेना है और फिर इसे ब्रेड का शेप देना है। इसके लिए हम हाथों से इसको गोल बनाएंगे और फिर उंगली से दबा दबा कर इसका साइज़ जो है उसे थोड़ा सा बढ़ा लेना है ऐसे। और इसके ऊपर भी दो से तीन ड्रॉप तेल फिर से रब कर लेंगे और बेलन की मदद से हम अभी इसे बेल लेंगे। देखिए इसको हम इस चकले के बराबर ही बनाएंगे और फिर इसे धीरे से हाथों से रोल कर लेंगे ऐसे। धीरे से रोल करना है क्योंकि ये बहुत ही Soft है। इसे बेक करने के लिए ऐसे ही हम एक बेकिंग टिन ले लिया और इसके अंदर तीन से चार ड्रॉप तेल लगा लेंगे चारों ओर। ऐसे ही ग्रीस कर लेना है। और फिर आप चाहो तो इसे इस तरह ही बेक कर सकते हो। हम इसे थोड़ा काट लेंगे, ऐसे ही काट लेंगे, धीरे धीरे काटना है। देखिए और फिर हम इसे एक साथ में उठा लेंगे। अलग अलग करके नहीं उठाना है, एक साथ ही उठा लेना है। और फिर बेकिंग टिन में अच्छी तरह से सेट कर देना है इसे, इस तरह से। अभी हम इसमें थोड़ा सा और भी तेल ब्रश कर देंगे और इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। और जब तक ये रेस्ट कर रही होगी तब तक हम बेकिंग के लिए पैन को प्रीहीट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक पैन में 200 ग्राम के आसपास नमक डाल दिया और इसमें एक इस तरह स्टैंड बिठा दिया। और अभी इसे ढक के 15 मिनट हम मीडियम फ्लेम में छोड़ देंगे इसे प्रीहीट होने के लिए। और 20 मिनट के बाद देखिए एक डो भी अच्छी तरह से फूल गए। अब इस हमने एक एग योक और टू टेबलस्पून MILK ले लिया और इसे अच्छी तरह से बीट कर लिया और इसे हम इसके ऊपर अच्छी तरह से गीस कर लेंगे। इससे जो है, इससे इसका कलर बहुत अच्छी आती है और ये ऊपर से भी Soft बनती है और बहुत ही शाइनी लुक्स देती है। अब ये रेडी है बेक होने के लिए। और यहाँ पे पैन भी अच्छी तरह से प्रीहीट हो गए और ये बहुत गर्म है और इसलिए बहुत ही सावधानी से इसके अंदर बेकिंग टिन को रखना है और फिर इसे अच्छी तरह से कवर कर देना है। और हो सके तो इसके ऊपर कुछ हेवी चीज़ रख दो। मैंने यहाँ पर एक कंसा की बर्तन रख दिया, ये बहुत हेवी है और इसे बेक होने के लिए लो मीडियम फ्लेम में छोड़ना है थर्टी मिनट्स के लिए। और थर्टी मिनट्स के बाद देखिए ये ब्रेड हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से बेक हो गए और इसे हम निकल लेते हैं धीरे धीरे। और फिर इसके ऊपर हम BTER घिस कर लेंगे, मेल्टेड BTER घिस कर लिया हमने, ताकि इसका ऊपर सूखा ना पड़ जाए और इसका टेस्ट भी काफ़ी अच्छा हो। अब हम इसे निकल लेंगे। ये बहुत आसानी से निकल आती है। देखिए देखिए हमारा जो ब्रेड है कितना अच्छी तरह से बेक हो गए, परफेक्टली बेक हो गए। और इसकी ऊपर की शाइन भी देखिए, और ये बहुत Soft बनी है, बहुत ही Soft है। अभी हम दिखाते हैं इसके अंदर भी कितनी अच्छी तरह से बेक हो गए। देखिए इसके अंदर भी बहुत Soft है और बहुत अच्छी तरह से बेक हो गए। तो आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक बटन पे क्लिक करें और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें।